शिव पुराण ऐसा कहता है कि काम और क्रोध हो ये व्यक्ति के महान सत्रू हैं इनसे हम जितना हो सके उतना हम बचने का प्रयास के दो एक काम और दूसरा और किवल शिव पुराण नहीं हो गीता में भगवान कृष्ण ने उंगली दिखा करके अर्जुन से कह था काम एसा क्रोध एसा रजोगुन समुद्भवह महासलो महापापमा विद्येशनम मिहबैजनम अंगली दिखा के भगवान कहते हैं काम एसा क्रोध एसा ये अर्जुन तेरे जो सत्रू है ना ये ग्यारा क्षौनी सेना जो सामने खड़िये कौरवों की ये तेरी बड़ी सत्र नहीं है इससे भी बड़ी सद्रू तेरे अंदर विश्राज मान है कौन दो जो इन 123 सेना के आगे भी बलवान है कौन दो वो लोग हैं काम और को काम शिवकुरान कहता है काम और कुरोध से में बचना चाहिए काम और को जब से कैसे बचा जा सकता है सत्रु का चिंतन हमारा काम क्रोध बढ़ाता है इसलिए सत्रु के चिंतन से हम बचे है सत्रु का यदि चिंतन होता रहेगा हमारा क्रोध बढ़ता रहेगा इसलिए सत्रु का चिंतन हम करना चोड़े और दूसरा कुसंग यह हमारे काम को बढ़ाता है कुसंग वासना में घी का काम करता है इसलिए हम कुसंग से बच करके काम से बच सकते हैं और सत्र चिंतन न करते हुए हम क्रोध से बच सकते हैं